बॉल्यूट सिल्वर स्क्रीन प्रेजेंटिंग राइस अप्ड़ प्लैनेट अप्ड़ एप्स इस कहानी की शुरुवात में विल नाम के एक वग्यानिक हो दिखाया जाता है जो अपने पिता जिनको अल्जाइमर की बिमारी है उनके लिए किसी भी कीमत पर अल्जाइमर की दवा बनाना चाता है और जल्दी वो इसमें काम्याब भी हो जाता है लेकिन इनसानों पर इस दवा को टेस्ट करने से पहले एक चिंपैंजी पर इसे टेस्ट किया जाता है जिसके बाद वो चिंपैंजी बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट हो जाता है विल जब उसकी इंटेलिजेंसी देखता है तो उसे बहुत खुश होती है और अब वो इस दवा को इनसानों के उपर इस्तेमाल करना चाता है सबसे पहले वए बात अपने सीनिर को पताता है और इसके बाद बोर्ड ओप मेंबर्स की एक मीटिंग रखी जाती है जहां पर वो अपनी प्रिजेंटेशन दे रहा होता है विल की इस नई दवा से सब के सब बहुत खुश होते क्योंकि इसके रिजल्ट्स बहुत जादा पॉजिटिव थे वह उस चिम्पैंजी को दिखाया जाता है जिसके उपर विल की दवा को इस्तेमाल किया गया था वहाँ पर एक वर्कर आता है जो उसे वहाँ से जबरदस्ती अपने साथ दूसरी जगा ले जाना चाहता है जिससे चिम्पैंजी को बहुत गुसा आता है वो उस वर्कर का हाथ पकर लेता और इसके बाद वहाँ से निकल कर चारो तरफ तोड़ फोड़ करना शुरू कर देता है और उस जगा पहुंच जाता है जहाँ पर बोर्ड आफ मेंबर्स की मिटिंग चल रही होती है यहाँ पर विल चाहकर भी उससे कंट्रोल नहीं कर पाता क्योंकि यह चिम्पैंजी बहुत ज़्यादा अग्रसिव होता है इसलिए इस चिम्पैंजी को गोली मारने पड़ती है और अब चिम्पैंजी की मौत के साथ साथ विल का यह पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट भी पूरी तरह से खत्म हो गया है उसे इस दवा को इनसानों के उपर इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी जाती अनकि विल अपने सीनियर को यानि की बoss को कन्व nominations करने की कोशिश करता है कि मेरी दवा में कोई प्राबलम नहीं है लेकिन उसका बOSS साथ साथ मना कर देता है व AO कहता है कि एगर तुमारी दवा में प्राबलम नहीं होती तो चिम्पैंजी इतना ज्यादा अग्रेसिव नहीं होता हमें बाकी चिम्पैंजिस को भी मारना होगा जिनके ओपर तुमने दवा को इस्तिमाल किया था और अब विल का दिल तूट जाता है वो अंदर लैब की तरफ जाता है तब ही उसके पास लैब का केर टेकर आता है और उसे बताता है कि आपकी दवा में कोई भी प्रॉबलम नहीं है दरसल चिम्पैंजी आपकी दवा की वज़े से अग्रेसिव नहीं हुई थी बलकि उसने उसी वक्त एक बच्चे को जन्द दिया था जिस वज़े से उगुसे में आ गई थी क्योंकि उसे वहां से शिफ्ट किया जा रहा था और अब विल को पूरी बाद समझ में आ जाती है वरकर उसे कहता है कि मैंने सारे चिम्पैंजी इसको मार दिया लेकिन इसका दिमाग इनसानों की तरह तेज है बहुत जल्दी वो विल के पिता से घुल मिल जाता है धीरे धीरे तीन साल बीच जाते है और अब वो चिम्पैंजी का बच्चा जिसका नाम सीजर है वो बहुत जादा स्मार्ट हो चुगा वो पढ़ता है वो गेम्स केलता है और इनसानों की तरह हर एक काम को करता है बस वो एक चीज नहीं कर सकता और वो है इनसानों की तरह बोलना वो है विल के पिता को दिखाय जाता है जिनकी ऐलजाइमर बिमारी की वजह से दिमागी हालत अब बहुत जादा खराब हो चुकी है यहाँ तक कि उनकी नर्स भी उनका ध्यान रखने से मना कर देती है वो विल से कहती है कि तुम्हारे पिता को अब हॉस्पिटल की जरुत है घर पर उनकी टेक केर नहीं की जा सकती विल को इस बास से बहुत दुख होता है और अगले दिन जब वो लैब में जाता है तो उस दवा को लेकर आता है जो उसने सीजर की मॉम को और बाकी चिम्पैंजिस को दी थी जो उसने ऐलजाइमर के लिए बनाई थी वो जानता है कि उसके पिता का बचना अब नामुम्किन है इसी झीए वो hin रिस्क लेता है और अपने पिता को लजाइमर की ध्यूबा दे देता है यह पहले इंसान होती जिनके उपर इस लजाइमर की दवा को यूज किया होता है और अगली सुभा जब विल उटता है तो देखता है कि उसके पिता प्यानों बजा रहे हैं वो पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं विल को ये देखकर बहुत खुशी होती है यानि उसकी दवा ने उसकी पिता को पूरी तरह से ठीक कर दिया है वही हमें सीजर को दिखाया जाता है जो खिड़की से कुछ बच्चों को साइकिल चलाते वे देखता है सीजर का भी मन करता है कि वो भी उन बच्चों की तरह साइकिल चलाए इसलिए उपड़ोस के घर में चला जाता है और उस घर का मालिक उसे देख लेता है इसलिए बेसबॉल का बैट लाकर वो उस पर हमला करता है लेकिन इससे पहले कि वो से बुरी तरह से मारता यहाँ पर विल और उसके पिता आ जाते हैं विल उने समझाने की कोशिश करता है कि यह सिर्फ खेलने की कोशिश कर राता है यह हामफुल नहीं है और वो कहता है कि यह क्योंकि वो चिंपैंजी यानि की सीजर विल से इशारों में बात कर रहा होता है। दरसल सीजर को साइन लेंगविज आती है और जल्दी वो डॉक्टर कैरोलाइन से भी दोस्ती कर लेता है। अब डॉक्टर कैरोलाइन को सीजर बहुत जादा पसंद आता है। इसलिए वो विल के घराना शुरू कर देती है जहाँ से पता चलता है कि सीजर हमेशा घर पर रहता है उसे बाहर में ले ले जाया जाता है। इसलिए कैरोलाईन विल से कहती है कि हमें इसे भाल ले जाना चाहिए और विल और कैरोलाईन अब सीजर को पास के एक जंगल में जिसका नाम रेड़ बुड़ है वहां ले जाते हैं जहां कर सीजर को भाल अच्छा लगता है और इसी तरह से 2 साल और बीच जाते है और अब विल और केरोलाइन एक दूसरे के साथ रिलेशन्शिप में आ चुके हैं सीजर भी अब बढ़ा हो चुका है और हमेशा ही रेड़ वुड में आते हैं और एक दिन जब ये तीनों के तीनों रेड़ वुड में होते तब ही वहाँ पर एक फैमली आती है जिनके पास एक डौग होता है जिसके गले में पट्टा होता है जो देखकर सीजर उदास हो जाता है क्योंकि उसके गले में भी पट्टा होता है वो विल से इशारों में पूसता है क्या मैं तुमारा पालतू जानवर हूँ इससे विल को बहुत दुख होता है वो कहता है कि तुम मेरे पाल तु नहीं हो तुम मेरे बेटे हो और अब सीजर अपने बारे में जानना चाता है कि वो कौन है वो कहां से आया है इसलिए विल सीजर को अपनी लैब के बाहर ले जाता है कि तुमारी मौम यहां पर थी हमने उसके उपर एक दवा का इस्तिमाल किया था और उसी दवा की वज़े से आस तुम इतनी ज्यादा इंटेलिजेंट हो और अब सीजर को अपने बारे में सब कुछ पता चल चुका है इसके बाद एक घर आते हैं जहां पर विल के पता को दिखाया जाता है जिनकी ऐल्जाइमर की बिमारी अब पहले जैसे वापस हो चुकी है क्योंकि जो दवा विल उन्हें दे रहा था अब उसने उनकी दिमाग पर उनके शरीर पर काम करना बंद कर दिया इस बाद से विल परेशान होता है और जब विल घर पर नहीं होता तो विल के पता को दिखाया जाता है जो अपनी गाड़ी ट्राइव करने के लिए जाते हैं लेकिन ऐल्जाइमर बिمारी के वजह से वो भूल चुके होते हैं कि गाड़ी को ट्राइव कैसे किया जाता है इसलिए वो अपने पडोसी की गाड़ी पर टकक कर मार देते हैं जिस वजह से उनका पडोसी भार आता है यह वही पडोसी है जिसने पच्पन में सीजर को मारा था और अब भूविल के पिता को कॉलर पखड कर गाड़ी से भार निकालता है उन्हें मारने लगता है और जब सीजर इखिड की से देखता है तो वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता वो भार आता और उस पर हमला कर देता है सीजर इतना कुस्से में आगया होता है कि वो उस पडोसी की उंगली काट लेता है इसलिए कोट ये फैसला करती है कि अब इस चिमपैंजी को यानि कि सीजर को घर पर नहीं रखा जा सकता अनिमल कंट्रोल वाले उसे उस जगा ले जाते हैं जहां पर और भी चिमपैंजी रहते हैं आलग कि सीजर उस जगा नहीं रहना चाता लेकिन अब विल मजबूर है और वो कहता है कि तुम्हें अब यहीं पर रहना होगा इस बास से सीजर को बहुत दुख होता है वहीं विल के पिता को दिखाया जाता है जो अब पूरी तरह से ऐलजाइमर के एक बार फिर से पेशन बन चुके हैं और विल चाता है कि वो पहले से भी ज़्यादा स्ट्रॉंग दवा बनाए ताकि वो अपने पिता की बिमारी को हमेशे अगले ठीक कर दे और ये बात वो अपने बास को बताता है वो बताता है कि वो दवा जो मैंने पहले बनाई थी मैंने अपने पिता के ओपर इस्तिमाल की थी वो पूरी तरह से ठीक हो गए थे और वो दवा इतनी स्ट्रॉंग नहीं थी कि मेरे पिता की बिमारी को पूरी तरह से ठीक कर पाती और अब मैं स्ट्रॉंग दवा बनाना चाहता हूँ उसका बॉस उसे इजाज़त दे देता है और जल्दी विल दवा बना लेता है और अब उस दवा को एक चिंपैंजी के ओपर इस्तिमाल करने की तैयारी की जाती है और जब दवा को उसकी बॉड़ी में इंजेक्ट किया जा रहा होता है तब ही एक पाइप निकल जाता है वहाँ पर इनका एक कोवरकर होता है जिसका नाम फ्रैंकलीन है दवा की कुछ गैस उसकी नाक के अंदर चली जाती है क्योंकि उसने मास्क नहीं पहना होता और अब उस दवा को चिंपैंजी को दिया जाता है जिसके बाद उस चिंपैंजी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाता है यानि कि इनकी ये दवा भी कामियाब हो गई इसके बाद विल और कैरोलाइन सीजर से मिल निकले जाते हैं जिससे बहुत ही छोटे पिंजरे के अंदर कहत किया होता है यहाँ पर सीजर के हाथ में चोट भी लगी होती जिससे विल को बहुत कुसा आता है और वहाँ के करमचारियों को धमकी देता है कि अगर तुमने इसके साथ कोई भी गलत सलूक किया तो मैं तुमारे इस जगा को बंद करवा दूँगा हाला कि सीजर अब यहाँ से घर वापस जाना चाता है लेकिन विल उसे कहता है कि जब तक कोट मुझे इजाज़त नहीं देती मैं तुम्हें घर वापस नहीं ले जा सकता विल यहाँ से चला जाता और सीजर बहुत जादा उदास हो जाता है तर असलो विल से नाराज है क्योंकि विल उसे अपने साथ घर नहीं ले जा रहा साथी दूसरे चिंपैंजी उसे यहाँ पर परेशान भी करते हैं विल जब अपने घर जाता है तो देखता है कि उसके पिता की हालत बहुत जादा खराब है वो ने दवा देना चाता है पर विल के पिता मना कर देती है वो कहते हैं कि अब मेरा वक्त आ चुका है और इसके बाद विल के पिता की मृत्ती हो जाती है विल अपने पिता की मृत्ती से पूरी तरह से तूट जाता है और अब Caesar के लावा उसका कोई भी नहीं है वो से अपना पेटा मानता है इसलिए बहुत सारे पैसे लेकर वो उस जग़ा जाता है जहां पर Caesar को कैध किया गया है वहां का जो हेड होता है वो से बहुत सारे पैसे देता है और कहता है कि मैं सीजर को अपने साथ दे जाना चाता हूं हाला कि वो मान जाता है पर सीजर दर्वाजा बंद कर देता है क्योंकि अब वो विल के साथ नहीं जाना चाता है वो विल से बहुत ज्यादा नाराज है विल को लोटना पड़ता है अब इस जगा काम करने वाले एक लड़के के कुछ दोस्त यहाँ पर चिमपैंसिस को देखने के ले आते हैं और जब उनमेंस एक लड़का सीजर के पास आता है तो सीजर उसे पखड़ कर अपनी तरफ खींसता है और उसकी जेब से चाकु निकाल लेता है जिस चाकु से रात को अपना केज खोल कर एक दूसरे केज के पास जाता है जिसके अंदर एक औरेंगोटून को बंद किया है जो कि सरकस से है और सीजर इसका दोस्त है क्योंकि दोनों के दोनों इशारों में बात कर सकते हैं वो इसे आजाद करवाता है और सीधा विल के घर जाता है जहांपर उसे वो नई दवा मिल जाती है जो विल ने ऐल्जैमर के नए पेशेंट्स के लिए बनाई थी और अब उस दवा को लेकर वापस वो उसी जगा आ जाता है जहां पर बाकि चिम्पैंजिस को कैद किया गया है और वहाँ पर उस दवा को खोल देता है जिससे सारी की सारी गैस चिम्पैंजिस इन्हिल कर लेते हैं जिसके बाद सब के सब चिमपैंजी सीजर की तरह इंटेलिजेंट हो जाते हैं। उनके अंदर सोचने समझने की शक्ती आ जाती है। लेकिन फ्रैंकलिन जिसने गलती से इस दवा को इनहेल कर लिया था उसकी मौत हो जाती है। इसका मतलब ये है कि ये दवा सिर्फ चिमपैंजी से पर असर करती है। इनसानों पर इसका गलत असर होता है। वहीं सीजर को दिखाया जाता है जो अब बागी चिमपैंजी से साथ उस जगा से भागना चाता है। लेकिन तभी वहा का एक वरकर जो सबी चिमपैंजी से को बहुत टॉर्चर किया करता था वो आ जाता है। और जब वो अपनी करंट वाली स्टिक से उन्हें करंट लगाने की कोशिश करता है। तो सीजर उसका हाथ पकर लेता है। वो कहता है कि अपने गंदे हाथ मुस्से दूर रखो। और यहाँ पर पहली बार सीजर बोलता है नो। इसके बाद सीजर पंच मार कर उसे वही पर गिरा देता है। और बाकी सबी चिमपैंजी से को आजात कर देता है। वहाँ के सबी चिमपैंजी से को ये आजात करके अपनी टीम में शामिल कर लेते हैं। पर क्या हुआ वो बताता है कि तिम्हारे चिमपेंजी सबको अबने साथ लेकर चला गया और वो पहली बार बोला भी था और अव विल को समझ जाता है कि सीजर कहा गया रास्ते में एक प्री जाता है जहां पर पुलिस इनका रास्ता रोख लेती है और इसके बाद चिमपैंजी इसके और पुलिस के बीच में एक हमासान फाइट होती है इनके उपर हेलिकॉप्टर से भी हमला किया जाता है और जब सीजर को नुकसान पहुंचने वाला होता है कि तब ही यहाँ पर एक गोरिला जिसका नाम पक होता है वो हेलिकॉप्टर के उपर कूच जाता है और हेलिकॉप्टर को क्रैश कर देता है जिससे उसकी जान चली जाती है और तब ही वहाँ पर चिमपैंजी कोबा आता है जो उस आदमी को मार देता है जो हेलिकॉप्टर से इन पर गोलिया चला रहा था दरसल कोबा वो चिमपैंजी है जिसकी बाड़ी में लैब में नई दवा को इंजेट किया गया था और अब इस सब के सब रेड वूड पार्ग पहुंच जाते हैं जहां पर विल भी कुछ देर में पहुंच जाता है वो सीजर को आवाज लगाता है एक दूसरा चिमपैंजी विल के उपर हमला करने वाला होता है कि सीजर उसे रोकता है विल सीजर से कहता है कि तुम मेरे साथ घर चलो नाराज की छोड़ दो नहीं तो पुलीस तुम सब को मार देगी सीजर विल को अपने गले लगाता है कि अब यही मेरा घर है और विल समझ जाता है कि सीजर को उसकी दुनिया मिल चुकी है वो उसके साथ लौट कर नहीं आएगा इसलिए विल इस जगा से चला जाता है और अब सीजर और उसके साथियों की यह एक नई दुनिया है वो अपने सबी साथियों का यानि की अपने क्रूप का लीडर है वो ही हमें विल के पडोसी को दिखाया जाता है जिसकी उंगली सीजर ने काटी थी दरसल ये एक पाइलिट होता है जो कि इंटरनेशनल फ्लाइट्स उडाता है और इसकी नाख से अब बलड निकलता है दरसल फ्रैंकलीन जो विल का कोलिक था जिसकी नई दवा के वाइरस से मौत हो गई थी वो दरसल विल से मिलने उसके घर गया था लेकिन तब उसकी मुलाकात इसी पडोसी से हुई थी उसे खासी आई थी जिससे खून के चीटे इसकी उपर गिर गए थे और अब ये भी उस वाइरस से इंफेक्टिट है ये इंटरनेशनल फ्लाइट्स उडाता है इसका मतलब ये वाइरस पूरी दुनिया में फैला देगा जिससे पूरी दुनिया बदल जाएगी इम्यून है और ऐसा 500 बच्चों में एक ही बच्चा होता है जो जेनिटिकली इस बिमारी इस वाइरस से इम्यून हो वही चिंपैंजी को रेड वूड में दिखाया जाता है जो सेंट फ्रेंसिसकों के पास है वो अब भी सभी चिंपैंजी का लीडर है और अब पिछले 10 सालों में चिंपैंजी पहले से भी ज्यादा स्ट्रॉंग और विक्सित हो चुके हैं इनका अपना एक इक इलाका है जहां पर इनसान नहीं आ सकती सीजर का भी अब बेटा हो चुका है जिसका नाम ब्लू आई है और एक दिन सीजर का बेटा जब अपने दोस के साथ जंगल में घूम रहा होता है तो भी उनके सामने एक इनसान आजाता है जो जंगल में अपनी टीम के साथ हाइट्रो इलेक्ट्रिक डैम देख रहा होता है ताकि पूरे शहर को इलेक्टिसिटी दुबारा से दी जा सकी और ये जो टैम होता है ये चिम्पैंजिस के इलाके में है और अब वो आदमी जब सीजर के बेटे ब्लू आई और उसके दोस को देखता है तो डर जाता और अपनी गन निकाल लेता है सीजर का बीटा भी गुराने लगता है वो आदमी डर कर गोली चला देता है जिससे सीजर के बेटे कर दोस्त जखमी हो जाता है गोली के आवास सुनकर सबी चिम्पैंजिस यहां पर आ जाते है साथ ही जिस आदमी ने गोली चराई होती है उसकी भी साथ ही जो यहाँ पर डैम को ढूंड रहे होते हैं चिमपैंजीज इने मारना चाहते हैं लेकिन सीजर जो की सबसे समझदार है उसको शांत करता है इनसानों के ग्रूप का लीडर जिसका नाम मैलकम है वो सीजर से बात करता है वो से बताता है कि हम यहाँ पर किसी को नुकसान पहुचाने के लिए नहीं आए सीजर उन्हें कहता है कि आज के बाद यहाँ पर मत आना तुम सब यहाँ से चले जाओ अब वो सब के सब यहां से चले जाते है और इन्हीं चिंपैंजिस में जो कोबा होता है जिसके ओपर कभी इनसानों ने एक्सपेरिमेंट किये थे जो इनसानों से बहुत ज़्यादर नफरत करता है वो समींपैंजिस से कहता है कि इनसान दुबारा से हमारी टेरिटरी में आ गए हैं वो हमें नुकसान पहुचाएंगे इन्होंने एक्सपेरिमेंट के दौरान मुझे बहुत तकलीफ पहुचाई थी और मैंने चाहता कि मेरे साथियों के साथ भी ऐसा ही हो इसलिए इनसानों को हमें अपनी ताकत दिखानी होगी और सीजर भी अब उसकी बातों में आ जाता है और इस सब तै करते हैं कि ये इनसानों की बस्ती में चाहेंगे और अब सीजर जो सबसे आगे गोड़े में होता है उसके साथ सबी चिम्पैंजी जिस इनसानों के इलाके में जाते हैं यहां पर दिखाया जाता है कि जो पहले खुबसूरत शहर हुआ करता था अब वो अतना खुबसूरत नहीं है यहां पर टेक्नलोजी और भौत सारी चीज़े अब पूरी तरह से खत्म हो चुकी है और सीजर अपनी पूरी सेना को लेकर इनसानों के इलाके में बहुँच जाता है यहां पर मैलकम एक बार फिर से सीजर के सामने आता है और वो सीजर से कहता है कि हम तुम से माफी मांग चुके है सीजर कहता है कि आज के बाद अगर हमारे अलाके में कोई भी आया तो हम उसे मार देंगे हम जंग नहीं चाहते लेकिन अगर इनसानों ने पहल की तो हम किसी को नहीं छोड़ेंगे यहाँ पर कोबा भी है कोबा चाता है कि वो इनसानों से जंग लड़े लेकिन सीजर इनसानों को वार्निंग दे कर यहाँ से पूरी सिना के साथ निकल जाता है वही मैलकम को दिखाया जाता है जो परेशान होता है क्योंकि जिस पाउर प्लांट की इन्हें जरुवत है जिससे पूरे शहर में इलेक्रिसिटी आएगी वो सीजर के यानि की चिंपैंजी के इलाके में है जिस तक पहुँचकर इन्हें उसे ठीक करना होगा तब ही यहाँ पर बिजली आ सकती है मैलकम अपनी सीनियर से बोलता है कि हमें वहाँ पर जाना होगा मुझे एक और मौका चाहिए मैं गरुप लेकर वहाँ पर जाना चाहता हूँ मैं सीजर से बात करूँगा और अब मैलकम अपनी फेमली और एक चोटे से गरुप के साथ जंगल के बाहर पहुंच जाता है जहाँ पर उस eigenlijk को पूरी सिचुएशन समझाता है सीजर इंसानों के साथ रह चुका है उसे पता है कि इलेक्री सिटी का मतलब क्या है और इंसानों के लिए वो कितनी जरूरी है सीजर कहता है कि एक शर्ट पर तुम अंदर आ सकते हो और जब ये पाउर प्लांट पर काम कर रहे होतें तभी एक चिम्पैंजी को वहाँ पर छुपी वी एक गं मिलती है और वो गं बो लेकर जाता है सीजर के पास और जब सीजर को पता चलता है कि इंसान अपने साथ छुपा कर यहां पर गं लाए हैं तो उसका गुसा एक बार फिर से भड़क जाता है और वो मैलकम और उसके साथियों को कहता है कि तुम जंगल छोड़कर चले जाओ लेकिन तबी सीजर को पता चलता है कि उसकी पत्नी जो बहुत वक्त से बिमार थी मैलकम की पत्नी ने उसे दवा दी थी जिससे वो पूरी तरह से ठीक हो गई सीजर ये देखने के बाद इनसानों को एक मौका और देता है वो कहता है कि तुमारे पास एक दिन और है तुम इस पूरे पावर प्लान को ठीक कर सकती है और उसके बाद यहां से चले जाना दरसल मैलकम का एक साथी जो की एक्स पुलिस आफिसर है उसे चिम्पैंजिस पर बिल्कुल भरोसा नहीं है वो उनसे नफरत करता है वो यहां पर गंस लेकर आया होता है और इनके पास और भी गंस होती है और जब गंस एक दूसरे को पास कर रहे होते हैं उपर से कोबा देख लेता है वो गुससे से भर जाता है क्योंकि कोबा भी इनसानों से नफरत करता है और वो सीजर के पास जाता है वो से बताता है कि इनसानों के पास और भी हत्यार है तुम्हें उन्हें हमारी टेरिटरी से निकाल देना चाहिए सीजर उसे कहता है कि तुम्हें धीरज रखना चाहिए इस बाद से कोबा को गुसा जाता है वो कहता है कि तुम्हें अपने साथियों की चिंता नहीं है तुम इनसानों से प्यार करते थे क्योंकि तुम भी उन्हीं में से एक हो और अब सीजर को इस बात पर गुस्सा जाता है वो कोबा पर हमला कर देता है उसे बहुत बुरी तरह से जखमी कर देता है कोबा यहां से सीधा उस जगा जाता है जहां पर इनसान और उनके हत्यार है वो वहां से इनसानों के हत्यार लेता है बहुत सारे इनसानों को मार देता है और उन्हें मारने के बाद वापस वो अपने अलाके में आता है यानि कि जंगल के अंदर जहां पर वो कई घरों को आग लगा देता है साथियों सीजर को भी गोली मार देता है सीजर वहाई जाडियों में गिर जाता है और अब वो सब चिम्पैंजिस के पास जाता है और कहता है कि इनसानों ने हमारी लीडर को यानि की सीजर को मार दिया वो हम पर हमला कर रहे हैं हमें उन्हें सबक सिखाना होगा दरसल कोबा इनसानों के खिलाफ जंग का ऐलान कर देता है साथ ही वो ये भी अलान करता है कि अब मैं तुम सब का लीडर हूँ उसे सब लीडर मान लेते हैं और इनसानों से जंग लड़ने के लिए तयार हो जाते हैं वह इनसानों को दिखाया जाता है जहां उनके घरों में अब लाइट आ चुकी होती है क्योंकि पाउर प्लांट ठीक हो चुका है वो सब एक साथ मिलकर इंजॉय कर रहे होते हैं वहीं सीजर अपनी पूरी की फूरी सेना के साथ उस जगा पहुँच जाता है जहां पर इनसानों की हत्यार हैं सबसे पहले इनसानों के हत्यार को लूटते हैं और इसके बाद उन्ही हत्यारों से इंसानों की ओपर हमला कर देते हैं, कहीं इंसानों को मार दिया जाता है, यहाँ पर वो छोटा चिंपैंजी भी होता है जिसे जंगल में एक इंसान ने गोली मारी थी, और अब कोबा उसे हत्यार देता है और कहता है कि तुम्हें इंसानों को मारना होगा, पर वो मना कर देता है क्योंकि सीजर ने उससे सिखाया था कि कभी भी किसी भी इंसान पर बिना वज़े हमला मत करना, और जब कोबा का वो ओर्डर नहीं मानता, तो कोबा उसे मार देता है, साथ ही जो चिंपैंजी उसका हुक्म नहीं मानते, वो उन्हें कै करते हैं, और अब जब सीजर होश में आजाता है, तो वो ने बताता है कि मेरे उपर हमला मेरे एक साथी, जिसका नाम कोबा है, उसने किया है, मैलकम को भी यहाँ पर पूरी बात समझ में आ जाती है, और अब वो जल से जल सीजर को पूरी तरह से ठीक करना चाता है, पिता सीजर अब भी जिन्दा है, वो मेरे पास है, मुझे उनका ध्यान रखना होगा और उन्हें और किसी ने नहीं, बलकि कोबा ने शूट किया है। जिसको बंदी बना कर रखा है, सीजर का बेटा सब को आजाद कर देता है। जाता है कि मैंने टार के ओपर बहुत सारे बॉम्स को फिट कर दिया है, ताकि जब चिम्पैंजिस टार के ओपर चड़ेंगे, तो मैं बॉम्स को ब्लास्ट करके उन सब चिम्पैंजिस को मार दूँगा। हाला कि इसमें उसकी खुद भी जान चली जाएगी, उसके हाथ में रिमोट कंट्रोल होता है, और अब ये देखने के बाद मैलकम और सबी इनसान वहाँ से भागना शुरू कर देते हैं। वही हामें उस एक्स पुलिस आफिसर को दिखाया जाता है, जो टाउर के एक हिस्से को बॉम से बलास्ट कर देता है, जिसमें कई सारे चिम्पैंजिस मारे जाते हैं। लेकिन कोबा सीजर और उसके कई साथ ही अब भी जिन्दा है, जब कोबा देखता है कि बहुत सारे चिम्पैंजिस अब सीजर के पक्ष में है तो वो उन सब पर गोलियां चलाना शुरू कर देता है, और सीजर उसे बिल्लिंग से टार से नीचे धकेल देता है, वो टार से कहता है कि मुझे बचा लो, लेकिन कोबा ने जो किया है उसे माफ नहीं किया जा सकता, इसलिए सीजर उसे वहां से नीचे गिरा देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है, और अब मیलकम और सीजर एक दूसरे के सामने होते ही, यह दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, यान इंसानों के और चिंपैंजीस के बीच में जो वार है उसे कभी खत नहीं किया जा सकता। तो मैं अपने परिवार को लेकर यहां से निकलना होगा। मैलकम भी उसकी बात मान जाता है। सीजर और मैलकम एक दूसरे के कले लगते और इसके बाद मैलकम अपने परिवार के साथ यहां से निकल जाता है। सीजर अब भार आता है जहां पर बहुत सारे एपस होते हैं और सब के सब एपस अब सीजर के आगे चुक जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अब इंसानों से उनकी वार होने वाली है और उन्हें एक लीडर की जरुरत है जो कि सीजर के लावा को कोई भी नहीं हो सकता इसके आगे की कहानी का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है तो आप उस पार्ट को भी जरूर देखें उमीद करते हैं कि ये दोनों कहानिया आपको पसंद आई होंगी